लापता बेटी को खोजने परेशान पिता ने किया पांच हजार रुपए का इनाम घोषित। थाने में लगातार चक्कर लगा रहा पीड़ित पिता, नहीं हुई अभी तक कोई उचित कार्यवाही। जिले के विजयपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत 9 मार्च की रात में गायब हुई लड़की के मामले में पीड़ित पिता ने लड़की को ढूंढकर लाने वाले को पांच हजार का इनाम घोषित किया है। ये इनाम उसने साधारण आदमी को देने की घोषणा की है, क्योंकि इस मामले में रिपोर्ट दर्ज होने के बाद भी अभी तक विजयपुर थाने से कोई भी संतुष्टिपूर्ण जवाब नहीं मिला है। फरियादी राकेश रजक पालिका बाजार एनएफएल का रहने वाला है। उसने बताया कि मेरी बेटी रात में तकरीबन तीन बजे के आसपास 9 मार्च को लापता हो गई। मुझे संदेह है कि मेरे पड़ोस में रहने वाला लड़का उसे भगा कर ले गया। इस मामले में मैंने रिपोर्ट दर्ज नहीं कराई, लेकिन सात दिन बीत जाने के बाद भी अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। फरियादी के द्वारा इस संबंध में एसपी ऑफिस में आवेदन देकर लापता बेटी को ढूंढकर घर वापस लाने के लिए और दोषियों के खिलाफ कार्यवाही की मांग की गई है, लेकिन अभी तक कोई भी जानकारी युवती के संबंध में पुलिस प्रशासन देने में असमर्थ है। इस मामले में रजक महासमाज संगठन के प्रदेश अध्यक्ष लक्ष्मण भडेरिया ने चेतावनी दी है कि पुलिस 27 मार्च तक लड़की को ढूंढकर परिजनों को सौंप दे, अन्यथा रजक महासमाज आंदोलन करने के लिए मजबूर हो जाएगा और इस दौरान होने वाली समस्त असुविधा के लिए पुलिस प्रशासन जिम्मेदार होगा। इस संबंध में संगठन की बैठक 27 मार्च को रखी गई है, जिसमें जिले के सभी रजक समाज बंधुओं को आने के लिए बोला गया है।
मैं राकेश कुमार रजक निवासी पालिका बाजार, जो कि मेरी पुत्री नौ नौ तारीख को रात को लापता हुई है, जिसको हमारे ही मोहल्ले का एक लड़का उसको बहला फुसला करके यहाँ से लेके चला गया है, भगा कर ले गया है। अब तो मैंने थाने में रिपोर्ट डाली है, रिपोर्ट होने पर भी उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। सात दिन के बाद मेरे बयान लेने पुलिस मेरे घर पे आई है और अभी तक कोई मेरी बेटी का सुराग नहीं लगा, ना ही पता लगा है।
कोई इनाम की घोषणा?
मैं इनाम की घोषणा करता हूँ, अगर कोई मेरी बेटी का पता बताता है या ला के देता है, मैं उसे पाँच हजार रुपये इनाम दूंगा।